सैनिक भाइयों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Sainik Suvidha पर। साथियों, आज आपके सामने मैं फिर से हाजिर हूँ एक नया वीडियो लेकर। तो साथियों, आज के वीडियो में चर्चा करूंगा सैनिकों व भूतपूर्व सैनिकों से जुड़े कुछ मुद्दों पर। तो क्या होंगे आज के वीडियो के मुद्दे, देखते हैं दोस्तों। exserviceman रुपए 36,000 के लिए करें अप्लाई, 4 दिन बाकी। तो दोस्तों क्या है ये? दोस्तों जो हमारे पूर्व सैनिकों के बच्चे होते हैं, यानी कि हमारे वार्ड होते हैं, उनको प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप के, के 36,000 रुपये दिए जाते हैं प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप के द्वारा, हमारे केंद्रीय सैनिक बोर्ड देता है दोस्तों। तो इसके लिए हमें ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है। तो इसके लिए 30 नवंबर 2024 तक इसकी डेट है। 30 नवंबर 2024 के बाद में इसकी वेबसाइट बंद हो जाएगी और कोई भी अप्लाई नहीं कर पाएगा। तो जिन भी पूर्व सैनिकों ने प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप के लिए अब तक अप्लाई नहीं किया है तो वे 30 नवंबर 2024 तक अप्लाई कर दें। और दोस्तों ये मिलता है किसको? ये मिलता है जो बच्चे कोई प्रोफेशनल कोर्स करते हैं। अगली खबर है दोस्तों, बढ़ी हुई पेंशन 29 नवंबर को होगी जारी। तो दोस्तों जो आप लोगों की बढ़ी हुई पेंशन है, यानी कि जो आप लोगों का डीए बढ़ा है, तो 29 नवंबर को आप लोगों के अकाउंट में आपकी पेंशन आ जाएगी और उसके हाथ में जो आपका डीए बढ़ा है, बढ़े हुए डीए के साथ में इस महीने की पेंशन आपकी आपके अकाउंट में 29 नवंबर को आ जाएगी। अगली खबर है दोस्तों, छुट्टी पर मौत होने पर भी सैनिकों को मिलेगा पेंशन का फायदा। तो दोस्तों ये क्या है खबर, इसके बारे में वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा क्या है खबर, क्योंकि दोस्तों खबर काफ़ी लंबी है, इसलिए इसको मैं वीडियो के एंड में आप लोगों को पूरी खबर दिखाऊंगा क्या है ये खबर। OROP-3 MSCP arrear का फायदा, प्रीमेच्योर सैनिकों को एरियर का फायदा, इस पर सवाल। तो इन सभी के बारे में आज के वीडियो में चर्चा होगी। तो सैनिक भाइयों, इससे पहले मैं इन सभी मुद्दों पर विस्तार से चर्चा करूं, अगर आप Sainik Suvidha चैनल से पहली बार जुड़े हैं, Sainik Suvidha चैनल का हिस्सा नहीं है, इसका हिस्सा बनना चाहते हैं, तो Sainik Suvidha चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसका बेल आइकन ऑन कर लें, ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलती रहे और आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी का भरपूर फायदा उठाते रहें। तो चलिए सैनिक भाइयों, वीडियो शुरू करते हैं विस्तार से। तो चलिए सैनिक भाइयों, लेते हैं आपका पहला सवाल। सर मैं नायक के आर एल रेड्डी, वाई ग्रुप का 2007 21 इयर्स 25 डेज के बाद प्रीमिच्योर आया हूँ, मुझे O R O P two मिला इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस बेसिक मिला, लेकिन टू का कोरिजेंडम पीपीओ नहीं मिला। अभी मुझे O R O P three नहीं मिला है। मुझे सर जी मुझे मिलेगा या नहीं? तो मैं इनको बताना चाहता हूँ, जैसे इन्होंने बताया है, इनको O R O P two मिला है और ये प्रीमेच्योर रिटायरमेंट आए और इन्होंने अपना O R O P two का जो बेसिक पे है इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस बताया है और इनको O R O P two का कोरिजेंडम पी पी ओ नहीं मिला दोस्तों। तो सबसे पहले तो अगर इनको O R O P two का कोरिजेंडम पी पी ओ नहीं मिला है तो सबसे पहले अगर ये स्पर्श पर माइग्रेट हैं तो अपना स्पर्श अकाउंट खोलें और उसमें अपने डॉक्यूमेंट में जाएं और वहाँ से अपना कोरिजेंडम पी पी ओ दबाएं, तो वहाँ पर आपको आपका O R O P two का कोरिजेंडम पी पी ओ मिल जाएगा। आपको इस पर से डाउनलोड करना पड़ेगा, आपके घर पर आपका कोरिजेंडम पी पी ओ नहीं आएगा, आपके स्पर्श पर आपका कोरिजेंडम पी पी ओ डाला हुआ आपको मिलेगा, आपको वहीं से डाउनलोड करना है। और इसके अलावा अगर आपको O R O P three का बेनिफिट नहीं मिला है तो इसके लिए आपको C P G ग्राम पोर्टल पर कंप्लेंट करनी पड़ेगी। आप C P G ग्राम पोर्टल पर कंप्लेंट करें तभी आपको O R O P three का बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा आप इस पर सर्विस की कंप्लेंट डाल सकते हैं। तो सी पी जी ग्राम पर जो आप लोग कंप्लेंट आपको करनी होगी वो ऑनलाइन करनी होगी। अगर आपको सी पी जी ग्राम पर कंप्लेंट करना नहीं आता तो आप किसी भी साइबर कैफे से करा सकते हैं। और इसके अलावा मैंने इनको कमेंट में भी जवाब दे दिया है, जैसे मैंने दिया हुआ है इनको O R O P T का कोरिजेंडम पी पी ओ स्पर्श से डाउनलोड कर सकते हैं और आपको O R O P three भी लागू है। अगर नहीं मिला है तो सी पी जी ग्राम पोर्टल पर इसके लिए ऑनलाइन कंप्लेंट करें। अभी देखें नेक्स्ट मैसेज दोस्तों। रिटायर्ड उन्नीस सौ बानवे उन्नीस सौ तिरानवे में होनरेरी नायब सूबेदार 26 जनवरी हवलदार से प्रोमो हुआ। थर्ड ओ आर ओ पी में बेसिक पच्चीस हज़ार सात सौ अड़तीस, मेरा बेसिक कम तो नहीं है, कृपया बताएं। तो ये रिटायर्ड हुए हैं उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में और होनरेरी नायब सूबेदार है, छब्बीस जनवरी को इनका प्रमोशन हुआ है। थर्ड ओ आर ओ पी का बेसिक पे है इनका पच्चीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये। तो इन्होंने पूछा है क्या इनका बेसिक पे सही है, कम तो नहीं इनका बेसिक पे आ रहा है।
तो इनका जो OROP का बेसिक पे है बिल्कुल सही आ रहा है, जो पच्चीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये है, इतना ही इनका OROP-3 का बेसिक पे बनता है और इतना ही इनको मिल रहा है। और मैंने इनको यहाँ पर भी जवाब दे दिया है, आपकी पेंशन बिल्कुल राइट है। अभी देखें नेक्स्ट कमेंट दोस्तों। तो सैनिक भाइयों, ये नेक्स्ट कमेंट मुझे हमारे एक पेंशनर ने भेजा है। ये पेंशन का मैसेज है, उनके पास ये मैसेज आया हुआ है, डियर सिंह, ये इनका पीपीओ नंबर है, ये इनका बैंक अकाउंट नंबर है। Pension being credit with an amount for rupees छत्तीस हज़ार चार सौ निन्यानवे toward monthly pension will be credit in account on उनतीस नवंबर 2024 रिगार्ड टीम स्पर्श। तो इन्होंने बताया कि इनकी पेंशन 29 नवंबर 2024 को इनके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। तो दोस्तों, ये पेंशन का मैसेज सभी का आ गया है और जिन लोगों का ये पेंशन का मैसेज नहीं आया है उनकी भी 29 नवंबर 2024 की ही उनके अकाउंट में आ जाएगी। क्योंकि दोस्तों कई लोगों ने पूछा हुआ कि सर हमारे पास तो मैसेज नहीं आया पेंशन का, क्या हमारी पेंशन भी 29 नवंबर को ही आएगी? तो हाँ, जो भी स्पर्श पर माइग्रेट है उन सभी की पेंशन 29 नवंबर 2024 को उनके अकाउंट में आ जाएगी। देखें अभी नेक्स्ट कमेंट दोस्तों, ये नेक्स्ट कमेंट में लिखा है, सर जय हिंद, सर नायक को 24 साल सर्विस वालों को होनरी नायब सूबेदार का पेंशन मिलेगा तो सर मैंने हवलदार रैंक में 11 साल 6 महीना एक ही रैंक में सर्विस किया है, मुझे नायब सूबेदार मिलेगा या नहीं, ये पूछना चाहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो इन्होंने लिखा है 24 साल सर्विस वाल नायक को 24 साल सर्विस वालों को होनरी नायक सूबेदार का पेंशन मिलेगी। तो मैं इनके लिए बता देना चाहता हूँ, जिस नायक ने 24 साल सर्विस की है उसको होनरी नायक सूबेदार की पेंशन नहीं मिलेगी, उसको मिलेगी हवलदार की पेंशन। दोस्तों अगर उसकी सर्विस 24 साल एक दिन या उससे ऊपर हो जाती है तो तब उसको मिलेगी नायब सूबेदार की पेंशन। लेकिन अगर नायक है और पूरी 24 साल की है तो ना ही उसको होनरी नायब सूबेदार की मिलेगी। अगर वो हवलदार होते और 24 साल उनकी नौकरी होती या कम भी होती तो भी उनको होनरी नायब सूबेदार मिल सकता था, लेकिन वो नायक है और 24 साल है तो उनको होनरी नायब सूबेदार नहीं मिलेगा। अगर 24 साल एक दिन हो जाती है तो उनको एमएससीपी नायब सूबेदार की पेंशन मिलेगी। ऐसे ही मैंने इनको जवाब भी दिया हुआ है, नायक को नायब सूबेदार कभी नहीं मिलता है। अगर 24 ईयर्स एक डे से ज़्यादा सर्विस किया है तो एमएससीपी नायब सूबेदार मिलेगा। अगर 24 साल से एक दिन ऊपर नौकरी किया है, चाहे वो हवलदार हो और चाहे नायक हो, उसको एमएससीपी नायब सूबेदार मिलेगा। तो सैनिक भाइयों, लेते हैं अगला समाचार। जो हमारे पूर्व सैनिक सीएल छुट्टी पर होते हैं, अगर सीएल छुट्टी पर उनके साथ कोई हादसा हो जाता है तो क्या वह पेंशन के हकदार हैं? क्योंकि सीएल ऐसे बहुत सारे केस होते हैं, हमारे कई सारे पूर्व सैनिक सीएल पर होते हैं, एल पर होते हैं, वहाँ पर कोई एक्सीडेंट हो जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है, तो क्या ऐसी कंडीशन में उनको पेंशन मिलेगी या नहीं मिलेगी, या उसका फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो सैनिक भाइयों, जैसा कि आप स्क्रीन पर एक ये केस देख पा रहे हैं, कोर्ट नंबर तीन, armed force tribunal, principal branch, New Delhi, O A चौदह चौवन अब्लिक दो हज़ार अट्ठारह विद एम ए चौदह सतासी अब्लिक दो हज़ार अट्ठारह अब्लिक चार सौ सत्ताईस दो हज़ार उन्नीस। करने वाले कौन है? Shrimati Sumanti R K wife late driver Rakesh Kumar versus Union of India. और इसमें पटिशनर हैं मिस्टर अनिल श्रीवास्तव, जो केस करने वाले के वकील हैं, और रिस्पोंडेंट है ए के गौतम एडवोकेट, ये जो है सरकार के वकील हैं। और इसमें जज हैं honourable mister justice Sunita Gupta, यह मेंबर। दूसरे honourable lieutenant general N B Singh member. इसके नीचे है ऑर्डर, यानी कि दोस्तों ऑर्डर की कॉपी है। ऑर्डर दस पाँच दो हज़ार उन्नीस, दस पाँच दो हज़ार उन्नीस का यह ऑर्डर है। Vide this application applicant seek condition of delay of 73 day in filling OA view the advertise content the application delay of 73 filling OA conducted the MA stand dispose of. तो सैनिक भाइयों अभी देखते हैं इसका पॉइंट नंबर दो। लेट सिपाही ड्राइवर वाज इनरोल सत्ताईस एक दो हज़ार चार। सिपाही driver in army service corps, he was annual leave vide effect from तेरह दो दो हज़ार पंद्रह टू सात चार दो हज़ार पंद्रह while on annual leave on पाँच तीन दो हज़ार पंद्रह। After celebrating the festival of Holi he want to water channel at. तो इनकी पत्नी ने जो केस किया था उन्होंने इसकी जानकारी दी है, सत्ताईस एक दो हज़ार चार को भर्ती हुए थे एएससी में, यानी कि आर्मी सर्विस कोर में।
वो एनुअल लीव आए हुए थे, तेरह दो दो हज़ार पंद्रह से उनकी लीव स्टार्ट थी और सत्रह चार दो हज़ार पंद्रह को उनको लीव ख़त्म होने वाली थी। और वे पाँच तीन दो हज़ार पंद्रह को सेलिब्रेशन के लिए गए थे, होली के सेलिब्रेशन के बाद गए हुए थे वाटर चैनल के पास में। Anjanpura district Shimoga Karnataka along with his friend Mister Ganesh after having bath a around सत्रह सौ hours. The applicant's husband or his friend were sitting on bank of water canal. और सत्रह सौ वर्ष के आसपास उसके हस्बैंड और उसके फ्रेंड वाटर चैनल के किनारे पर बैठे हुए थे। When he heard cries two persons who had accidentally slipped in the water canal and were drowning since they did not how to swimming. He being good swimmer jump into the water and the could save life of one them Mr. Raju and without wasting a moment the jump into the water canal save the life. The other personnel Mr. Sudarshan but could not save him and himself down along. यानी कि दो लोग के चिल्लाने की आवाज़ आई, वो पानी में दो लोग डूब रहे थे, चिल्लाने की आवाज़ आई तो वे उसके जो हस्बैंड थे वे अच्छे स्विमर थे, वो उन्हें बचाने के लिए पानी में कूद गए तो उनमें से एक को तो उन्होंने बचा लिया और दूसरे को नहीं बचा पाए। दोस्तों ऑर्डर काफ़ी लंबा है, अगर इस तरह से मैं आप लोगों को बताता रहूँगा तो एक से डेढ़ घंटा पूरे ऑर्डर को बताने में ही निकल जाएगा, इसलिए आपको मैं इसका मोटा-मोटा डिटेल बता देता हूँ, क्योंकि इतना तो आप ही समझ ही गए थे। जो ये हमारे सिपाही थे एसी के, ये छुट्टी आए हुए थे और अपने दोस्त को साथ में नदी के किनारे पर बैठे हुए थे और जैसे ही दो लोगों के चिल्लाने की आवाज़ आई, उन्हें बचाने के लिए नदी में कूद गए और उनमें से एक को बचा लिया, एक को नहीं बचा पाए। और इसके साथ साथ दूसरे को जब बचा रहे थे तो खुद भी उसके साथ में डूब गए और वो जो दूसरा आदमी था सुदर्शन नाम का, वो भी साथ में डूब गया। तो दोस्तों इसमें आगे क्या हुआ, जो मरने वाला सिपाही था उसकी फैमिली को फैमिली पेंशन नहीं दिया गया, क्योंकि वो छुट्टी के दौरान उसकी मौत हुई थी। उसकी फैमिली ने एफटी में केस किया। केस करने के बाद में जो उसकी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी हुई उसमें एग्रीवेटेड मिलिट्री सर्विस दिया गया कमांडिंग ऑफिसर की तरफ से, और उसके बाद में उसको पेंशन के लिए उसके कागज़ भेज दिए गए हैं, लेकिन पीसीडीए ने उसके पेंशन के डॉक्यूमेंट रिजेक्ट कर दिए और बताया कि ये छुट्टी के दौरान मौत हुई है।
तो इसको कोई पेंशन नहीं दी जाएगी। तो उसकी फैमिली ने फिर से उसमें केस किया। केस करने के बाद में और इस प्रकार के तीन चार केस का हवाला दिया और इनहेंस रेट में फैमिली पेंशन की मांग की गई, क्योंकि उनके एक बच्चा था जो 90 परसेंट विकलांग था बिल्कुल। तो उसको देखते हुए माननीय जज साहब ने उसको इनहेंस रेट में फैमिली पेंशन का आदेश दिया और सेना के द्वारा जो भी इस प्रकार के डिसेबल बच्चों के लिए जिस प्रकार का भी जो भी पैसा मिलता है वो सभी स्कीमों का उसका फ़ायदा देने के लिए बताया गया और इसके लिए पीसीडीए पर काफ़ी डांट फटकार लगाई और उनको उसकी बढ़ी हुई पेंशन और पूरा एक्सग्रेसिया का अमाउंट देने के लिए बताया। तो सैनिक भाइयों, कहने का मतलब यह है, छुट्टी के दौरान हमारे बहुत सारे के सैनिकों के साथ में इस प्रकार का हादसा हो जाता है। जो हमारे सैनिक हैं छुट्टी पर रहते हुए इस प्रकार के हादसे के शिकार होते हैं और ख़ासकर जो सीएल छुट्टी पर होते हैं तो वो ऑन ड्यूटी ही माने जाते हैं। उन सबको भी इस प्रकार की पेंशन का फ़ायदा मिल सकता है, बशर्ते उनको इसका ज्ञान होना चाहिए। तो सैनिक भाइयों, आज के वीडियो में यही थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। मेरे द्वारा इसी प्रकार की छोटी छोटी जानकारी आप लोगों को समय समय पर अपने वीडियो में दी जाती है और आगे भी दी जाती रहेगी। और सैनिक भाइयों, इसका जो पूरे जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से पूरा जजमेंट पढ़ सकते हैं, क्योंकि जजमेंट काफ़ी लंबा है तो आप इसे वहां से डाउनलोड करके इसे देख सकते हैं। तो सैनिक भाइयों, मिलता हूं अगली वीडियो में इसी प्रकार के अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।